हाय गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ समोसा। तो ये हम सबकी फेवरेट होती है। चलिए इसे बनाते हैं। इसे मैंने बनाया है हरी मिर्च और लहसुन की चटनी और चना दाल और आलू की सब्ज़ी के साथ। तो चलिए इसे बनाते हैं। यहाँ मैंने लिया है आधा के जी मैदा और आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच काला जीरा, जिसे मैंने धो के डाला है, और एक चम्मच नमक। नमक आप स्वाद अनुसार लीजिए। और यहाँ पर मैं मोयम होने के लिए पाँच चम्मच, पाँच बड़े चम्मच रिफाइंड डाल रही हूँ। यहाँ पे आप घी को भी मेल्ट करके डाल सकते हैं। तो ये ठंड का टाइम है, घी थोड़ा गाढ़ा हो जाता है, तो इसलिए आप इसे मेल्ट करके और ठंडा करके थोड़ा डालिए। यहाँ इसे मैं देखिए इस तरह से मसल मसल करके मिला रही हूँ। अगर आपको लगे कि ये अच्छे से मोयम नहीं हुआ है तो इसमें और आप डालिए रिफाइन, क्योंकि ये बहुत अच्छे से मोयम होगा तभी जाकर ये आटा मतलब समोसा जो है वो थोड़ा खास्ता बनेगा। और पानी बहुत ठंडा है इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी गर्म कर लिया है, एकदम बिल्कुल गुनगुना कर लेंगे। तो पानी थोड़ा सा गर्म करके मैंने इसे, इसका डो बनाया है। देखिए इस तरह से आप थोड़ा सा टाइट डो बनाइएगा, बहुत लूज़ मत बनाइए। और फिर इसे हम ढक कर रख देंगे। यहाँ मैंने लिया है एक के जी आलू, इसे बॉईल करके छील लिया है। और ये है दस बारह हरी मिर्च, लहसुन और छोटा सा अदरक का टुकड़ा। तो यहाँ लहसुन और हरी मिर्च की चटनी है इसलिए मैंने थोड़ा बेसी लिया है। ये देखिए यहाँ मैंने इसको ज़रा सा एक बार ही सिर्फ मिक्सर में चलाया है, बस ये हो गया। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और थोड़ा सा नमक। तो ये हमारी हरी मिर्च और लहसुन की चटनी रेडी है। गाइस ये चटनी बहुत टेस्टी होता है, समोसा के साथ ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, आप ज़रूर बनाइएगा। बाकी मैंने अदरक डाल करके पीस लिया तो ये हमारा पेस्ट समोसा के लिए रेडी हो गया है। यहाँ मैंने एक बड़ा बड़ा चम्मच रिफाइंड लिया है, उस तेल में डाला है जीरा, अजवाइन, मूंगफली दाना और जो पेस्ट हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का बनाया था वो डाल दिया है। अब मैं डाल रही हूँ हल्दी, नमक और सब्जी मसाला जो मैंने घर में बनाया है। सब्जी मसाला इसमें है जीरा, धनिया और गोलकी और एक सूखा मिर्चा ऐसे डाल करके इसका पाउडर बनाती हूँ मैं, तो वो सब्जी मसाला डाला है मैंने। यहाँ पर मैंने भून लिया है आलू को, अब मैं इसे निकाल लूँगी और ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए आलू को हम ठंडा करके ही समोसा बनाएंगे। तो इसी पैन में मैंने एक बड़ा चम्मच फिर से रिफाइंड लिया है, इसमें डाला है जीरा, कसूरी मेथी और दो तेज़पत्ते छोटे साइज़ के और आधा प्याज। इन सबको हम भून लेंगे। तो जो चना दाल और आलू की सब्ज़ी बनेगी तो उस सेम जो आलू हमने फ्राई किया था ना उसी से बनाऊँ, बनाना है। तो यहाँ मैंने टमाटर डाल दिया और अब मैं डाल रही हूँ चना दाल। इन सबको अच्छे से मिला लेंगे।
गाइस मैंने जो मसाला स्टफिंग तैयार किया था ना तो उसमें मैंने गरम मसाला डालने टाइम में क्लिप लेना भूल गई थी तो आप गरम मसाला ज़रूर डालिए। समोसे में जो गरम मसाला का टेस्ट आता है ना, वो बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे भी हम सारे मसाले डालेंगे, हल्दी, नमक और जो सब्ज़ी मसाला है वो डालेंगे। और देखिए यहाँ टमाटर गल गया है, नमक डाला था ना तो टमाटर अच्छे से गल गया है। इन्हें सब हम अच्छे से मिला लेंगे और फिर थोड़ा सा पानी डाल के चना दाल को पकने के लिए हम दो चार मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम में ताकि चना दाल अच्छे से पक जाए। देखिए हमारा चना दाल अच्छे से पक गया है। अब मैं जो आलू है उसे थोड़ा सा उसमें का दो स्पून ज़्यादा से ज़्यादा मैंने लिया है, बस। ये थोड़ा पतला जैसा ही आलू का सब्ज़ी होता है। यहाँ पे आप चना दाल की जगह मटर भी ले सकते हैं, उसे भी बॉईल करके उसके भी सब्ज़ी के साथ वो बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए मिक्स हो गया। अब मैं डाल दूँगी थोड़ा पानी और इसे ढक करके बॉईल होने के लिए रख देंगे। तब तक हम इधर आटा अच्छे से मिला लेते हैं। समोसा के लिए जो हमने डो बना के रखा था उसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए थोड़ा और सॉफ्ट हो गया है, इसे अच्छे से मिला लिया है मैंने। यहाँ हमारी सब्ज़ी भी रेडी है तो हम थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला आलू में भी डाला था, इसलिए मैंने बहुत कम डाला है अभी गरम मसाला। और इसे मिला करके ढक करके रख देंगे। ये सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है, ये समोसा के साथ बहुत अच्छा लगता है गाइस, सब ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए यहाँ मैंने गैस ऑफ़ कर दिया है, अब हम बनाएँगे समोसा। तो इसके लिए हम नींबू से थोड़े से बड़े आकार साइज़ के बॉल्स बना लेंगे और इसे हम बेल लेंगे। ये देखिए हमारा स्टफ़ और जो आ, बाकी आटा है उसे ढक करके ही रखिएगा, इसे उसे खुला मत रखिएगा, नहीं तो वो सूख जाएगा तो फिर वो बहुत अच्छा से नहीं बन पाता है। देखिए ये मैदा है तो ये सिकुड़ता भी है, इसलिए इसे थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा, लंबा लंबा बेलिए इस तरह से और बीच से कट कर दीजिए। और इसके एजेस में हम पानी लगा करके इसे मोड़ेंगे। तो ये देखिए मैं जिस तरह से सेप दे रही हूँ, आप इस तरह से बिल्कुल दीजिए। घर का समोसा तो और भी अच्छा लगता है गाइस, आप ज़रूर घर में बनाइए और पूरा मन भर के खाइए, ये बहुत अच्छा रहता है, बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से जॉइंट करके जोड़, पूरा देखिए दबा दबा करके चिपका दे रही हूँ, इस तरह से करिए। और जो इसका जो जॉइंट है वो समोसा के बिल्कुल सेंटर में आना चाहिए, दोनों साइड से इक्वली कर लीजिए, तब इसमें हम स्टफिंग डालेंगे। देखिए यहाँ पे मैं इसमें स्टफिंग डाल रही हूँ। तो आलू हमारा पूरा ठंडा हो गया है, इसे बिल्कुल भी फटने का या फिर मॉइस्चर जैसा हो जाता है ना, वो सब बिल्कुल नहीं होगा, अंदर बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो यहाँ ऊपर में भी मैं थोड़ा पानी लगा रही हूँ और इसे हम इस तरह से दबा करके इसके इसे इसको पूरा बंद कर देंगे।
देखिए हमारा पहला समोसा रेडी है। इस तरह से हम बाकी भी बना लेंगे। एक बैच में आप जितना तल पाएँगे आप उतना बना लीजिए और उसके बाद गैस ऑन करके इसमें डालेंगे। तब तक मैंने यहाँ एक पैन लिया है और उसमें डाला है रिफाइन तलने के लिए, तो मैं बाकी और भी बना लेती हूँ। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से बंद कर लीजिए, इसको सेंटर में ले लीजिए और इसमें स्टफिंग डाल करके गाइस इसको आप ये जो चना दाल और आलू की सब्ज़ी और लहसुन हरी मिर्च की चटनी के साथ खाएंगे, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, आपको बार बार बनाने का मन करेगा। तो आप इस तरह से ज़रूर मेरे तरीके से समोसा बनाइए और खाइए, ये बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। ये देखिए इस तरह से मैंने इतने सारे बना लिए हैं। अब इसे हम फ्राई करेंगे, डीप फ्राई करेंगे। ये देखिए इसे लो फ्लेम में आप धीरे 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 पकने दीजिए। लो टू मीडियम करते करके ही हमें इसे पकाना होता है। तो इसे हम हाई फ्लेम में नहीं पकाना चाहिए, इसे खाली ऊपर का जल जाएगा, अंदर से अच्छे से नहीं पकेगा, क्रिस्पी नहीं बनेगा। और जब भी आप डालिए तो जो ऑयल का टेम्परेचर होता है वो थोड़ा कम ही होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा तेल गर्म होगा और आप समोसा डाल देंगे तो उसमें वो बबल्स जैसे जो ऊपर में दाना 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 हो जाता है ना, उस तरह से हो जाएगा। इसीलिए आप देखिएगा कि जो तेल है उसका टेम्परेचर ज़्यादा ना हो। ये देखिए हमारा समोसा रेडी हो गया। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। गाइस मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और मेरे तरीके से समोसा बनाइए, घर में सब कोई खाइए, ये बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए यहाँ मैंने टमाटर सॉस भी ले लिया है, तो इसके साथ।